Sir.
Okay. D pharmacy first year, social pharmacy, unit number three, nutrition and health. इसका एक टॉपिक है आपका न्यूट्रास्यूटिकल्स, ठीक है, आज हम इसको डिस्कस करेंगे। थर्ड यूनिट में हमें क्या देखना है? Macro nutrients, micro nutrients, importance of water in body, importance of fibre in diet, balance diet क्या होती है, माल न्यूट्रिशन क्या होता है, न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी से कौन सी डिजीजेज होती हैं, और जंक फूड के हमारे बॉडी पे क्या नेगेटिव इम्पैक्ट्स पड़ते हैं, और न्यूट्रिशनल वैल्यू फूड में कौन से फूड से हमें क्या मिलता है, ठीक है, फोर्टिफिकेशन ऑफ फूड क्या होता है, और food safety parameters, adulteration of food, artificial artificially जो फूड्स क्रिएट किए जाते हैं जिनकी वजह से हेल्थ पे काफ़ी नेगेटिव इम्पैक्ट्स पड़ता है, आर्टिफिशियल मिल्क का प्रोडक्शन होता है, टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज में जो केमिकल्स यूज होते हैं उनसे मिल्क बनाया जाता है और वो मिल्क बहुत ज़्यादा मतलब हानिकारक होता है स्वास्थ्य के लिए। तो फूड में जो मिलावट होती है उसको उसके बारे में हमें देखना है, न्यूट्रास्यूटिकल्स देखने हैं, डाइटरी सप्लीमेंट्स देखने हैं, फूड सप्लीमेंट्स देखने हैं, और फूड ड्रग इंटरेक्शन। इतनी चीजें हमें इस यूनिट में पढ़नी है। तो today we are going to discuss nutraceuticals. Any one of you any rough idea what is nutraceuticals? कोई बताएगा? Hello Dilip, Mahak, Shail Kumari, Sanskar, what is nutraceutical?
Sir no idea.
एक होते हैं फार्मास्यूटिकल्स। फार्मास्यूटिकल में आता है मेडिसिन्स। मेडिसिन्स वो होती है जिनमें थेराप्यूटिक इफेक्ट होता है, मतलब बीमारी के ट्रीटमेंट में यूज की जाएँगी, ठीक है। एक होते हैं न्यूट्रास्यूटिकल्स, इसमें आता है न्यूट्रिशंस। न्यूट्रिशंस में आता है मल्टीविटामिन टैबलेट कैप्सूल, मिनरल के कैप्सूल्स आते हैं, सिरप्स आते हैं, इनको हम न्यूट्रास्यूटिकल्स बोलते हैं। जैसे टमाटर से जो हमें न्यूट्रिशन मिलते हैं उसके टैबलेट कैप्सूल्स आते हैं, और जितने भी फ्रूट्स हैं, है ना, जैसे आपका एप्पल है, ठीक है, ग्रेप्स हैं, तो इन इनसे जो न्यूट्रिशंस हमें मिलते हैं इनके फॉर्मुलेशंस आते हैं मार्केट में, जिसको हम न्यूट्रास्यूटिकल्स कहते हैं। न्यूट्रास्यूटिकल्स एक टाइप के हेल्थ सप्लीमेंट होते हैं, ये हमारी हेल्थ को बूस्ट करते हैं, हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करते हैं, ठीक है, और हमें हमारी हेल्थ को मेंटेन करने के लिए हमें सपोर्ट करते हैं, तो इनको हम न्यूट्रास्यूटिकल्स कहते हैं। न्यूट्रास्यूटिकल्स यदि हम कंज्यूम करते हैं तो हमारे बीमार होने की पॉसिबिलिटी कम हो जाती है, ठीक है।
जिसमें विटामिन्स आते हैं, मिनरल्स आते हैं, ये सारे प्रोटीन्स आते हैं, और कार्ब्स के कुछ फॉर्मुलेशन मार्केट में आते हैं, प्रोटीन पाउडर्स आते हैं, तो ये सब न्यूट्रास्यूटिकल्स की कैटेगरी में आते हैं। तो आज हम इनको डिस्कस करेंगे, ठीक है। हम यदि हमारे खान पान का ध्यान रखें, हमारी डाइट यदि बैलेंस्ड हो, हमारी बॉडी में यदि प्रॉपर वाटर का कंजप्शन हो, तो हमारे बीमार होने की पॉसिबिलिटी बहुत कम होती है। तो हमें मैक्रो न्यूट्रिएंट्स की भी जरूरत है, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की भी जरूरत है। मैक्रो न्यूट्रिएंट्स वो होते हैं जो हमें थोड़ा ज्यादा क्वांटिटी में चाहिए, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स वो होते हैं जो हमें कम क्वांटिटी में चाहिए, ठीक है। हमारी बॉडी में मिनरल्स की भी जरूरत पड़ती है, तो मिनरल्स भी मैक्रो और माइक्रो की कैटेगरी में आते हैं। मैक्रो मतलब more than hundred M G, micro मतलब लेस देन हंड्रेड एम जी। जैसे हमें आयोडीन की जो नीड है वो बहुत कम होती है, वहीं पर हमें जो कैल्शियम मिनरल है, एलिमेंट है, इसकी नीड हमें thousand M G per day होती है। तो आयोडीन की नीड और कैल्शियम की नीड में डिफरेंस है ना। आयोडीन हमें चाहिए less than hundred M G, minute quantity में चाहिए, और वहीं हमें कैल्शियम चाहिए one gram in a day, तो ज्यादा है ना। तो इसी के बेसिस पे इसको क्लासिफाइड किया गया है on the basis of quantity कि डेली कंजप्शन क्या होना चाहिए। तो उसमें micro nutrients less than hundred M G, macro nutrients more than hundred M G. इसका एग्जाम्पल भी मैंने आपको बताया। न्यूट्रिशंस क्या है, हमारी बॉडी के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। हम जो कुछ फूड कंज्यूम करते हैं, क्यों कंज्यूम करते हैं? हमारी बॉडी में एनर्जी प्रोडक्शन हो और हमारी बॉडी का प्रॉपर डेवलपमेंट हो, ग्रोथ हो, और हमारी बॉडी में जितने भी बायोकेमिकल रिएक्शंस हो रहे हैं वो सब प्रॉपरली परफॉर्म हो। तो इसलिए हमें न्यूट्रिशन की बॉडी में जरूरत पड़ती है। हमारी बॉडी में वाटर का भी काफी इंपॉर्टेंट रोल होता है, ठीक है। हमारी बॉडी में सेवेंटी परसेंट तो वाटर होता है, यूरिन का प्रोडक्शन होता है, यूरिन के कंपोजिशन में नाइन्टी फाइव परसेंट वाटर होता है। तो वाटर का हमारी बॉडी में बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के गाइडलाइंस के हिसाब से हमें पर डे कम से कम चार से पांच लीटर पानी पीना चाहिए। यदि हम इतना पानी नहीं पियेंगे तो बॉडी में डिहाइड्रेशन हो जाएगा, बॉडी में टॉक्सिसिटी बढ़ जाएगी, ठीक है। क्योंकि हमारी बॉडी में इंटरस्टिशियल फ्लूइड्स जो होता है उसमें भी तो वाटर ही होता है, ब्लड में वाटर होता है, है ना। तो वाटर हमारी बॉडी का इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है। हमारे सर्वाइवल के लिए सबसे ज्यादा जरूरी क्या है? वाटर और एयर। एयर में क्या? ऑक्सीजन। तो ये दो चीज हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। हो सकता है कि आप दो दिन बिना खाए खाए खाना खाए रह सकते हैं, लेकिन क्या आप पानी और हवा के रह सकते हैं? नहीं रह पाएंगे आप, क्योंकि आपको पानी और हवा की बहुत ज्यादा जरूरत है, ठीक है। तो हमारी बॉडी में वाटर का क्या रोल होता है आप सब जानते हैं, है ना। ये एग्जाम में पूछा भी जाता है आपके सोशल फार्मेसी में, रोल ऑफ वाटर, ठीक है। तो इसमें आप वाटर के रोल के बारे में बताएंगे, ठीक है। हमारी बॉडी का मेजर जो हमारी बॉडी का जो कंपोजिशन है, जो कंस्ट्रक्शन है, उसका जो मेजर कॉन्स्टिट्यूएंट है वो वाटर ही होता है। हमारी डाइट में हमें फाइजर फाइबर्स भी लेना जरूरी है, है ना। फाइबर्स लेना क्यों जरूरी है? हमारा जब स्टूल का फॉर्मेशन होगा तो स्टूल प्रॉपर केले के शेप का बनेगा, सॉफ्ट सा, है ना। वो स्टूल का आइडियल शेप एंड साइज होता है, है ना। यदि किसी को स्टूल बहुत ज्यादा मतलब पतले से हो रहे हैं तो वो भी सही नहीं है। किसी को बहुत ज्यादा हार्ड स्टूल हो रहे हैं, it's not good. Hard stool क्या करेंगे, कभी कोई कट का फॉर्मेशन कर देंगे, कोई फिशर का फॉर्मेशन हो जाएगा आपकी एनस की कैनाल में, और उसकी वजह से आपको पेन का सेंसेशन होगा, ब्लीडिंग हो सकती है। तो हमारे स्टूल का एक प्रॉपर शेप एंड साइज में बॉडी से एक्सक्रीट होना बहुत जरूरी है, और आइडियली वो केले जैसा होना चाहिए, ठीक है। क्योंकि स्टूल हमारी हेल्थ हेल्थ की हेल्थ को इंडिकेट करते हैं कि हमारा हेल्थ कैसा है। यूरिन जो होता है हमारा एक्सक्रीटरी, वो भी हमारे हेल्थ को डिसाइड करता है कि हमारा हेल्थ कैसा है, ठीक है। तो ये डाइट का एक मेजर रोल होता है हमारी हेल्थ को मेंटेन करने के लिए। तो हम सभी को बैलेंस्ड डाइट लेनी चाहिए, उसमें न्यूट्रिशंस, उसमें विटामिन्स, उसमें मिनरल्स, उसमें कार्ब्स, उसमें प्रोटीन, उसमें लिपिड, ये सब कुछ उसमें इंक्लूड होना चाहिए, जिसको हम बोलते हैं बैलेंस्ड डाइट।
आई तो हाँ तो भाई।
तो बॉडी को जिस चीज की जितनी जरूरत है डेली बेसिस पे, उतनी हमको बॉडी को देना चाहिए फूड के माध्यम से। यदि हमारा फूड कंजप्शन अच्छा होगा तो फूड एज अ मेडिसिन काम करेगा और हम बीमार कम पड़ेंगे, तो हमारा पैसा भी बचेगा, हमारा टाइम और एनर्जी भी बचेगी। तो हमें हमारे सेहत का ध्यान रखने के लिए हमारी डाइट को मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है। और डाइट होती है हर व्यक्ति के एज के हिसाब से कि उसके डाइजेशन की कैपेसिटी कितनी है। यदि कोई व्यक्ति खाना ज़्यादा पचा नहीं पा रहा है तो उसको थोड़ा कम खाना खाना चाहिए। जैसे जो बूढ़े व्यक्ति होते हैं उनको कहते हैं भाई थोड़ा सा संयमित भोजन करो आप, क्योंकि अब आपकी एज हो गई है। युवा अवस्था की बात अलग थी। Who is disturbing this class? Hello, आप लोग को जान के शायद आश्चर्य होगा, मैं तीन लोगों को बाहर कर चुका हूँ, अब वो क्लास अटेंड नहीं कर पाते, अटेंड ही नहीं कर पाते, लिंक पे क्लिक भी करें ना तो भी अंदर नहीं आ पाते क्लास में। आपको मैं इतने दिनों से समझा रहा हूँ कि क्लास डिस्टर्ब आप लोग नहीं किया करो, नहीं किया करो, फिर भी करते हो। एक दिन चलता है, दो दिन चलता है। अब मुझे, अब मैं स्क्रीन शेयर करके आपको पढ़ाता हूँ तो मैं देख नहीं पाता ना कि कौन कहाँ क्या कर रहा है, फिर मुझे स्क्रीन शेयरिंग स्टॉप करनी पड़ेगी। फिर अब मैं यही देखता रहूँगा क्या कि कौन क्लास डिस्टर्ब कर रहा है और कौन नहीं। मैं आपको यहाँ पढ़ाने के लिए आता हूँ, ये ये देखने के लिए नहीं आता कि क्लास कौन डिस्टर्ब कर रहा है और कौन नहीं कर रहा।
अब सही आवाज आ रही है तुमको?
रुको, मैं अब ये जो भी है ना, मैं इसको ब्लॉक करूँगा, वो क्लास कभी अटेंड नहीं कर पाएगा।
मेरे में तो इशू थोड़ी आ रहा। मेरे में तो बढ़िया बढ़िया सर पढ़ा रहे हैं मेरे को तो। मेरे को तो सर बढ़िया पढ़ा रहे हैं मैं तो सुन रहा हूँ।
सुमित कुमारी गुर्जर, ये कौन है सुमित?
जी।
अब मैंने सबको म्यूट कर दिया, कोई भी अपने आप को अनम्यूट नहीं करेगा, ठीक है। मैं सोचता हूँ आप लोग कोई सवाल पूछ सके इसलिए आप अनम्यूट रहे हैं। और अब जिसने भी क्लास डिस्टर्ब की मैं उसको ब्लॉक कर दूँगा, वो कभी भी क्लास अटेंड नहीं कर पाएगा, क्योंकि मुझे खुद नहीं आता कि ब्लॉक करने के बाद अनब्लॉक कैसे करते हैं। मैंने तीन लोगों को ब्लॉक कर रखा है, उनका मेरे पास फोन आता है, बोले सर हम लिंक पे क्लिक करते हैं लेकिन क्लास ज्वाइन नहीं कर पाते हैं। मुझे खुद नहीं पता कि अनब्लॉक कैसे करते हैं। अब किसी ने भी क्लास यदि डिस्टर्ब की तो मैं उसको ब्लॉक कर दूँगा और मैं उसको फिर क्लास एक भी अटेंड नहीं कर पाएगा वो, ठीक है। क्योंकि आपका अब एक महीना पूरा पूरा कंप्लीट हो गया है, आप लोग को ऑपरेटिंग भी थोड़ी बहुत आने लगी है कि कैसे यूज करते हैं और कैसे नहीं करते हैं। आप लोग अपने आप को म्यूट रखा करो, आप लोग को यदि ऐसा लगता है कि हमारे आसपास आवाज है तो अपने आप को म्यूट कर लिया करो और अनम्यूट किया ही मत करो, ठीक है। अब इस चीज का ध्यान रखना, मैं बार बार नहीं समझाऊँगा। और जिसको एक बार मैंने ब्लॉक किया तो किया, फिर मैं उसको अनब्लॉक नहीं करूँगा, पूरा सेशन निकल जाएगा आपका। तीन महीने पढ़ाई करनी है आपको मुझसे, तीन महीने तक आप मेरी क्लास अटेंड नहीं कर पाओगे ऑनलाइन। तो आप क्लास कोई भी डिस्टर्ब नहीं करेगा, ये पहली और आखिरी बार मैं आपको समझा रहा हूँ। इस वजह से मैं आपको पहले ज्यादा क्लास देता था, तीन तीन क्लासेस आपकी होती थी, अब वो क्लासेस मैंने सब बंद कर दी है। और अब मेरी भी क्लास जो डिस्टर्ब करेगा मैं उसको ब्लॉक कर दूँगा। अभी पहली और आखिरी वार्निंग है, बार बार मैं नहीं समझाऊँगा, उतना ही काम नहीं करूँगा मैं, ठीक है। तो ये आपके न्यूट्रास्यूटिकल्स हम डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है, जिसमें मैक्रो न्यूट्रिएंट्स आते हैं, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स आते हैं। हमारी डाइट के बारे में हमें पढ़ना है, हम डाइट में क्या लेते हैं, कार्बोहाइड्रेट लेते हैं, प्रोटीन लेते हैं, फैट लेते हैं। फैट से लिपिड बनता है, प्रोटीन का जब मेटाबॉलिज्म होगा, प्रोटीन का जब ब्रेकडाउन होगा तो अमाइनो एसिड्स बनेंगे। तो हम जो तेल खाते हैं, है ना, हम डाइट में क्या लेते हैं, दाल चावल सब्जी रोटी। रोटी से हमें क्या मिल जाएगा, कार्ब्स मिल जाएगा। दाल खाएँगे, दाल से हमें प्रोटीन मिल जाएगा, है ना। और इन सब की हमारे बॉडी के कंस्ट्रक्शन में ज़रूरत है, हमारी बॉडी के डेवलपमेंट में ज़रूरत है। जो बायोकेमिकल रिएक्शंस हो रहे हैं, हमारी बॉडी में हार्मोन का प्रोडक्शन हो रहा है, एंजाइम्स का प्रोडक्शन हो रहा है, ये कैसे होता है, जो कुछ हम डाइट लेते हैं उस डाइट से ही होता है, है ना। जैसे हमारी बॉडी में इंसुलिन का प्रोडक्शन हो रहा है, इंसुलिन के लिए जिंक चाहिए, zinc is a mineral, zinc is a element, तो ये हमारी बॉडी में होगा तो इंसुलिन बनेगा, इंसुलिन फिर अपना काम करेगा, इंसुलिन की डेफिशिएंसी हो जाएगी तो डायबिटीज हो जाएगा। किसी भी न्यूट्रिएंट की डिफिशियंसी बॉडी में हो तो उससे डिजीज पैदा होती है, ठीक है। जैसे प्रोटीन की कमी हो गई तो मरास्मस रोग हो जाएगा, है ना। आ, आपके जैसे बोन्स कमजोर हो जाएँगे यदि कैल्शियम मिनरल की कमी हो गई तो, बोन्स यदि डिमिनरलाइजेशन होगा तो ऑस्टियोपोरोसिस, ऑस्टियोमेलेसिया जैसी प्रॉब्लम आएगी, ठीक है। जैसे आपका आयरन कम हो गया, आयरन कम होने के केस में आपको अनीमिया हो सकता है, ब्लड का प्रोडक्शन आपका स्टॉप हो जाएगा, जिसको हम एरिथ्रोपोइसिस बोलते हैं। Erythropoiesis is the process of blood formation, तो ये नहीं होगा आपकी बॉडी में, है ना। आपकी बॉडी में यदि आयोडीन की कमी हो जाएगी तो थायराइड रोग हो जाएगा, गाइटर, घेंगा, है ना। तो विटामिन सी की कमी हो गई, ए की कमी हो गई, तो जितने भी विटामिन हैं इनकी डेफिशिएंसी से हमारी बॉडी में कोई ना कोई प्रॉब्लम होता है, कोई ना कोई मेटाबो मेटाबॉलिक डिसऑर्डर हो जाएगा। तो ये जितने भी विटामिन हैं, मिनरल्स है, प्रोटीन है, कार्ब, लिपिड, ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। जैसे हम फैटी चीज़ें खाते हैं तो फैटी चीज़ें हमें कोलेस्ट्रॉल मिलता है। कोलेस्ट्रॉल एच डी एल और एल डी एल आपको मैंने बताया था, good good low density lipoprotein और हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन, ये दोनों ही हमारी बॉडी के लिए जरूरी है, क्योंकि जितने भी सेक्स हार्मोन्स हैं, प्रोजेस्ट्रॉन है, एस्ट्रोजन है, टेस्टोस्टेरोन है, ये हार्मोन का फॉर्मेशन किससे किससे होता है? स्टेरॉइड से होता है, है ना, आपका कोलेस्ट्रॉल से होता है स्टेरॉइडल हार्मोन्स का फॉर्मेशन। तो कोलेस्ट्रॉल भी हमारी बॉडी के लिए जरूरी है, लेकिन एक बैलेंस्ड रेंज में, एक रेफरेंस रेंज में, है ना। जैसे हमें पानी पीना है, it's good for health, but हम बहुत ज्यादा पानी पी रहे हैं, it's not good. ज्यादा पानी पीने से भी हमें प्रॉब्लम होगी। तो हमें पानी चार से पाँच लीटर पर डे पीना है। कम पानी पियेंगे तो डिहाइड्रेशन में चले जाएँगे। डिहाइड्रेशन के ट्रीटमेंट के लिए फिर क्या आता है? ओ आर एस आता है, है ना, ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्ट, जिसमें क्या होता है, सोडियम क्लोराइड होता है, पोटेशियम होता है। हमारी बॉडी में फिर इलेक्ट्रोलाइट दिए जाते हैं एक्सटर्नली। और ये मिनरल्स हमें डाइट से भी मिलते हैं, जैसे टमाटर हुआ, जो रॉ डाइट होती है उसमें मिनरल प्रेजेंट होते हैं, है ना। जैसे आप आंवला खाओगे विटामिन सी मिलेगा, है ना। ऐसे ही आप पपीता खाओगे विटामिन ए मिलेगा, कैरेट, गाजर, गाजर से आपको विटामिन ए मिलेगा। तो हमें पता होना चाहिए कौन सा विटामिन का कौन सा सोर्स है, प्रोटीन किससे मिलता है, कार्ब्स किससे मिलते हैं, फैट हमें जो लिपिड्स हैं वो किससे मिलते हैं, ये इसका हमें आइडिया होना चाहिए। और इनकी डेफिशिएंसी से कौन से कौन से डिजीजेज होते हैं, ठीक है। जैसे कोई विटामिन है वो हमारी बॉडी में कम हो गया तो बॉडी कोई ना कोई क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन तो देगी, क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन आएँगे डेफिशिएंसी की वजह से, और डेफिशिएंसी को पूरा करने के लिए फिर हमें रिप्लेसमेंट थेरेपी देनी पड़ेगी, है ना। जिस भी चीज की डेफिशिएंसी है, बॉडी में कमी है, उसको हमें पूरा करना पड़ेगा। कैल्शियम यदि कम है, उसकी वजह से कोई बीमारी हुई है तो हमें कैल्शियम देना पड़ेगा। कोई विटामिन कम है तो विटामिन देना पड़ेगा एक्सटर्नली। और ये विटामिन हमें कहाँ से मिलते हैं? नेचुरल सोर्सेज से मिलते हैं। दवाई की कंपनियाँ नेचुरल सोर्सेज से ड्रग मॉलिक्यूल को आइसोलेट करके उसके फॉर्मुलेशंस बनाती हैं, ठीक है। तो न्यूट्रास्यूटिकल्स आपको समझ में आया क्या होते हैं? It is health supplement. अब हमारी लाइफ स्टाइल को हेल्थी बनाए रखने के लिए और हमारा हमारी बॉडी को डिजीज फ्री करने के लिए हमारी जो ईटिंग है, ईटिंग हैबिट है, वो अच्छी होनी चाहिए। हमें न्यूट्रिश न्यूट्रिशियस फूड खाना है, ठीक है, हमें न्यूट्रिशियस फूड खाना है, हमें जंक फूड नहीं खाना।
जो जंक फ़ूड आता है ना मार्केट में, लेस आता है, कुरकुरा आता है, ये हमारे लिए कोई काम की चीजें नहीं है। लेस, कुरकुरा और न जाने क्या क्या आता है, ठीक है। हमें फ्रेश फ़ूड खाना चाहिए, फ्रेश वेजिटेबल्स खाना चाहिए, सीजनल फ्रूट्स खाना चाहिए, सीजनल वेजिटेबल्स खाना चाहिए, तो इससे हमारी हेल्थ परफेक्ट रहेगी। और ऐसा कहा गया है, एक कहावत है, health is wealth, health is wealth. हमारी सबसे बड़ी पूंजी है हमारा स्वास्थ्य, तो अपने स्वास्थ्य का हमें ध्यान रखना है। और कुछ हमारी ऐसी लाइफ स्टाइल्स होती है, लाइफ रूटीन है हमारा, कभी कभी ऐसा हो जाता है कि हमें प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिल पाता, हम सीजनल फूड वेजिटेबल्स नहीं खा पाते, तो उस केस में हमारी बॉडी में डेफिशिएंसी होती है, फिर डेफिशिएंसी से क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन आते हैं और हमारी बॉडी बीमार पड़ जाती है, ठीक है। तो न्यूट्रास्यूटिकल्स की डेफिनेशन आपको समझ में आ गई है। The Greek physician Hippocrates, often known as the father of medicine, said, let thy food can thy medicine, the medicine can be thy food. ठीक है, इसका मतलब क्या होता है? फूड ही मेडिसिन है और मेडिसिन ही फूड है। ठीक है, ये किसने कहा था? हिपोक्रेट्स ने कहा था। हिपोक्रेट्स को हम फादर ऑफ मेडिसिन भी कहते हैं। एमसीक्यू में क्वेश्चन पूछा जाता है who is father of medicine, तो उसका एग्जाम्पल क्या है, तो उसका आंसर क्या होगा? हिपोक्रेट्स। ठीक है, it is a Greek physician. Physician मतलब होता है doctor. The term nutraceutical was coined by combining the terms nutrition and pharmaceuticals. Pharmaceutical means होता है ड्रग, ठीक है, और न्यूट्रिशन मतलब होता है पोषण, ठीक है। तो ड्रग्स की हमें जरूरत कब है? जब हम बीमार पड़ गए। लेकिन यदि हम बीमार ना पड़ना चाहे तो हमें न्यूट्रिशन की जरूरत है। यदि हम प्रॉपर न्यूट्रिशन लेंगे, डाइट हमारा अच्छा होगा, तो हम बीमार नहीं पड़ेंगे। और ये ये टर्म किसने दिया था? स्टीफन फैलिस ने दिया था, ठीक है, स्टीफन फैलिस ने टर्म दिया था। और न्यूट्रास्यूटिकल्स तो अभी मार्केट में बहुत ज्यादा पॉपुलर है, है ना। आप सभी ने कभी ना कभी मल्टीविटामिन टैबलेट कैप्सूल खाया होगा। अब जिसको जैसे अर्थराइटिस हो जाता है, गाउट हो जाता है, नी में पेन होता है, बैकबोन में पेन होता है, तो उस केस में वो क्या करता है, विटामिन डी और कैल्शियम के टैबलेट लेता है महीनों। उससे उसकी बॉडी में विटामिन डी की प्रेजेंस में कैल्शियम का एब्जॉर्प्शन होता है और कैल्शियम की कमी पूरी हो जाती है। और जो हमारे बोन से और मसल से रिलेटेड जो प्रॉब्लम है, मसल्स में जो क्रैम्प्स आए हैं, अकड़न जकड़न है, या नी में पेन हो रहा है, आपके एल्बो में पेन हो रहा है, ठीक है, नेक में पेन हो रहा है, तो वो सब पेन ऑटोमेटिकली रिमूव हो जाता है।
तो ये सब है, आपको ये सब एक बार आप रीड करोगे आपको समझ में आ जाएगा, काफी इजी लैंग्वेज में डिस्क्राइब किया हुआ है। एक होता है क्योर, एक होता है ट्रीटमेंट। ट्रीटमेंट मतलब होता है सिम्टम्स को सप्रेस करना, क्योर मतलब होता है बीमारी को जड़ से ठीक करना। ठीक है, बीमारी को जड़ से ठीक करना मीन्स क्योर, और ट्रीटमेंट मतलब उसके सिम्टम्स को, उसके क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन को सप्रेस करना। ये देखिए, here you can see the image pharmaceutical and nutraceuticals. Nutraceutical comes from the natural sources, vegetables, fruits, okay, and the pharmaceutical is used for the treatment of disease and disorder. So this is pharmaceutical and this is nutraceutical. Okay, now is it you have now more clarity about nutraceuticals and pharmaceuticals. Pharmaceutical used in treatment of disease and nutraceuticals prevent the disease. मतलब डिजीज होने से आपको बचाएँगे, है ना। तो आपने एक कहावत सुनी होगी, prevention is better than cure. तो क्योर के मोड पे ना जाना पड़े तो पहले ही आप ऐसे इनिशिएटिव्स लो और अपनी डाइट को इतना बेटर रखो। जो लोग एफर्ट कर सकते हैं बढ़िया ड्राई फ्रूट्स खाया करो, फल फ्रूट खाया करो, केला, सेब, अंगूर, है ना, चीकू, ऐसे फ्रूट्स आप लोग लिया करो, आपकी स्किन भी अच्छी रहेगी, चमकती दमकती, है ना, आप लोग काफी खूबसूरत लगोगे, आपका एलिगेंस इंप्रूव होगा, आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। तो न्यूट्रास्यूटिकल्स खाओ ना, नहीं तो फिर फार्मास्यूटिकल्स खाना पड़ेगा। अब फार्मास्यूटिकल में पैसा वेस्ट करने से अच्छा है कि न्यूट्रास्यूटिकल्स में इन्वेस्ट करो, क्योंकि यहाँ पर आपको टेस्ट भी मिलेगा, है ना। कल को आप बीमार पड़ो और डॉक्टर आपको दवाई लिखे, इससे अच्छा बढ़िया सौ रुपए किलो अंगूर आता है, एक किलो अंगूर लो, सप्ताह भर खाओ, महीने भर अंगूर खाओगे चार सौ रुपए का खर्चा आएगा, नहीं तो दवाई में आगे चल के इससे ज्यादा खर्चा आपका बढ़ जाएगा। तो जो दवाइयाँ नहीं खाना चाहता वो न्यूट्रास्यूटिकल्स का सेवन करना शुरू कर दे। मस्त प्रोटीन पिया करो दूध में मिक्स करके, है ना, और जितने भी सीजनल वेजिटेबल्स है वो खाया करो, सलाद खाया करो, अपने बॉडी का बहुत ध्यान रखा करो, हाइजीन मेंटेन किया करो, तो कोई इन्फेक्शन नहीं होगा, है ना। कितना अच्छा आपका फार्मेसी कोर्स जो आपको इतनी एजुकेशन देता है, है ना। आपके हाइजीन को मेंटेन करने के लिए आपको पूरे गाइडलाइंस है आपके फार्मेसी में, है ना, और सब साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन के साथ में है। तो कितना अच्छा कोर्स आप लोग कर रहे हो, है ना। तो ये न्यूट्रास्यूटिकल्स है और ये फार्मास्यूटिकल्स है। Now nutrition की रिक्वायरमेंट हमारी बॉडी में, एक होता है फार्मास्यूटिकल, ये मैंने आपको अभी बताया, जब व्यक्ति बीमार पड़ गया है, इंजुरी हो गई है, तो उसकी रेमेडीज के लिए दिया जाएगा, और हेल्थ के मेंटेनेंस के लिए दिया जाएगा न्यूट्रिशंस, ठीक है।
अब इसमें न्यूट्रिएंट्स की डेफिनेशन क्या होती है? The substance which have established nutritional function it's called nutri nutrients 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 में आता है vitamins, minerals, amino acids, fatty acids. कुछ ऐसे हर्ब्स होते हैं, बॉटनिकल हर्ब्स होते हैं जिसमें न्यूट्रास्यूटिकल्स की प्रॉपर्टी होती है। जैसे हम पालक खाते हैं, पालक से हमें आयरन मिलता है। हम जैसे चुकंदर का जूस पीते हैं उससे हमें आयरन मिलता है। हम अनार खाते हैं उससे हमको आयरन मिलता है। हम केला केला खाते हैं, बनाना, उससे हमें पोटेशियम मिलता है। तो ये सब इलेक्ट्रोलाइट्स हैं, मिनरल्स हैं, जो हमें कहाँ से मिल रहे हैं? नेचुरल सोर्सेज से मिल रहे हैं, हर्ब से और प्लांट से और वेजिटेबल से, फ्रूट से, ठीक है। डाइटरी सप्लीमेंट में प्रोबायोटिक्स भी आता है, प्रीबायोटिक्स भी आता है, एंटीऑक्सीडेंट और एंजाइम्स आते हैं, ठीक है। जैसे हमें पपीता से हम हमारा डाइजेशन इंप्रूव होता है क्योंकि पपीता में पेपेन होता है। Papain is a digestive enzyme, it is present in papaya. तो पपाया हमें खाना चाहिए, पेट के लिए अच्छा होता है। एंटीऑक्सीडेंट्स, एंटीऑक्सीडेंट्स भी बहुत ज़रूरी है। Vitamin E as antioxidant काम करता है। विटामिन सी, विटामिन सी हमें कहाँ से मिलेगा? खट्टी चीज़ों से मिलेगा, संतरा और आंवला से। तो विटामिन सी की कमी हमारी बॉडी में ना हो, इसके लिए हम सभी को सीजनल आंवला खाना चाहिए, संतरा खाना चाहिए, ठीक है। तो हमारी बॉडी में एंटीऑक्सीडेंट्स की कमी नहीं होगी। प्रोबायोटिक्स के लिए हमें दही खाना चाहिए, दूध पीना चाहिए, ठीक है। तो इससे हमारी बॉडी में प्रोबायोटिक्स और प्रीबायोटिक्स की कमी नहीं होगी। हमारे इंटेस्टाइन में गुड बैक्टीरिया प्रेजेंट होंगे जो कि डाइजेशन में हेल्प करेंगे, एब्जॉर्प्शन में हेल्प करेंगे और हमारे स्टमक की हेल्थ को मेंटेन रखेंगे। सो न्यूट्रिएंट आपको समझ में आया क्या होता है, और हर्बल, फाइटोकेमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट और डाइटरी सप्लीमेंट्स। नाउ जो डिजीज होती है उनके लिए न्यूट्रास्यूटिकल्स यूज होते हैं, उनको इम्प्रूव करने के लिए, डिजीज के ट्रीटमेंट के लिए। जैसे जॉइंट की हेल्थ के लिए ग्लूकोसामीन आता है, ठीक है, और कॉन्ड्रोइटिन आता है। ये कहाँ पर, ये हमारे जो लिगामेंट्स है, कार्टिलेज है, टिश्यू है, टेंडन्स है, इनकी हेल्थ को मेंटेन करता है। आपको पता है ना लिगामेंट, कार्टिलेज, टिश्यू, टेंडन, ये सब क्या होता है, है ना। ये एनाटॉमी फिजियोलॉजी में पढ़ना होता है। जो जैसे बोन से बोन को कनेक्ट करेगा लिगामेंट, बोन से मसल्स को कनेक्ट करेगा टेंडन, है ना। कार्टिलेज होती है जो सॉफ्ट बोन होती है उसको कार्टिलेज कहते हैं। तो इसकी हेल्थ के लिए ग्लूकोसामीन दिया जाता है, ठीक है। This is nutraceuticals. It is not used for treatment of the disease, it is used to improve the health of the body, to maintain the health of the body. Glucosamine. Cardiovascular health के लिए हम देते हैं कोक्यू टेन आता है, मेलाटोनिन आता है, ठीक है। ये सोया, सोयाबीन ऑयल, इसमें olive oil, bone marrow, pineal gland, है ना, और फिश ऑयल, इनसे हमें मिलता है ये।
और फिर आपका आता है कै, कैंसर प्रिवेंशन के लिए लाइकोपेन आता है, ठीक है, टी एक्सट्रैक्ट आता है, ग्रीन टी हम लोग खाते हैं ना, रेड वाइन भी स्वास्थ्य के लिए बढ़िया होती है, अंगूर की जो शराब होती है थोड़े सा हम दवाई के स्वरूप में ले सकते हैं, फ्लैक्सीड ऑयल आता है, फिश ऑयल आता है, कॉड लिवर ऑयल टमाटर से हमें मिलता है, अंगूर से मिलता है, रास्पबेरी, स्ट्रॉबेरी, तो ये सब हमारे स्वास्थ्य के लिए अच्छे होते हैं, है ना। इनऑर्गेनिक केमिकल्स हमारी बॉडी के लिए मिनरल्स की जरूरत पड़ती है, मैंने आपको अभी बताया, iron containing compound in case of treatment of anaemia. Probiotics, probiotics में क्या होता है, गुड बैक्टीरियाज होते हैं, स्पोरलैक आता है in case of treatment of diarrhoea and loose motion हम यूज करते हैं। Prebiotics, prebiotics digestive enzymes, digestive enzyme क्या करते हैं, डाइजेशन को इम्प्रूव करते हैं, डाइजेशन की स्पीड को बढ़ाते हैं। डाइजेशन बहुत ज्यादा जरूरी है, यदि हमारा फूड डाइजेशन नहीं होगा तो हमें न्यूट्रिशंस नहीं मिलेंगे। और हमारी डाइट में फाइबर्स होने चाहिए, ठीक है, एंटीऑक्सीडेंट अभी आपको बताया, विटामिन ई और विटामिन सी, ठीक है, फैटी एसिड में ओमेगा थ्री बहुत ज्यादा जरूरी है हमारी बॉडी के लिए, ठीक है, और कैरेटोनॉइड्स, ठीक है, सोया प्रोटीन्स, सोयाबीन से हमें प्रोटीन मिलते हैं तो सोयाबीन भी हम खाते हैं, तो ये हमारी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, है ना। प्लांट सोर्स में मैंने आपको बताया टमाटो, गार्लिक और मोमोर्डिका, ठीक है, ये बायोलॉजिकल नेम है प्लांट के। टमाटो तो आपको पता ही है, गार्लिक भी आपको पता है, लहसुन। एनिमल, एनिमल से shark liver oil, cod liver oil अभी बताया। मिनरल में आपको अभी एग्जांपल दिया कैल्शियम, मैग्नीशियम और फास्फोरस, ठीक है। माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो हमारे लिए जरूरी है, बिफिडोबैक्टीरियम, है ना, और लैक्टोबैसिली। लैक्टोबैसिली किससे मिलता है हमें? दही से मिलता है, दूध से मिलता है। लैक्टोबैसिलस दूध को दही में कन्वर्ट करता है, ये हमारे लिए जरूरी है, ये बैक्टीरिया, ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म। कुछ ऐसे हैं जो डिजीज कॉज करते हैं, उनको हम पैथोजेंस कहते हैं, पायरोजेंस कहते हैं, but these bacterias are good for our health. तो हमको दूध पीना चाहिए, ठीक है, और दही खाना चाहिए खाना खाते वक्त। यम्मी टेस्ट दही का, लस्सी पिया करो, गर्मी आ गई है, enjoy lassi. Calcium, magnesium, manganese, boron, copper, zinc, phosphorus, these are the minerals which is very important for our body, for metabolic process, for the formation of biomolecules. For example, insulin formation is possible in presence of zinc, okay, and selenium is required for the formation of ovum, ovum cell membrane. जो ओवा होता है ना, अंडा होता है, फीमेल में कभी-कभी इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम आती है क्योंकि उनका अंडा प्रॉपर शेप का नहीं बन पाता है, उसकी मेम्ब्रेन कमजोर रहती है जो आगे चल के मिसकरेज को प्रमोट करती है। तो डॉक्टर उनको सेलेनियम मिनरल प्रिस्क्राइब करते हैं ताकि उनकी इनफर्टिलिटी को दूर किया जा सके। सामान्यतः अंडे का साइज होना चाहिए 18 एम एम से 26 एम एम के बीच में। अब सोनोग्राफी की तो पता चला भाई 10 एम एम का अंडा बन रहा है, अंडे का साइज है छोटा। यदि फर्टिलाइजेशन हो भी जाए, निसेशन हो भी जाए, तो आगे चल के मिसकरेज हो सकता है या नहीं? तो इसीलिए अंडे का साइज प्रॉपर बने, इसके लिए हमें सेलेनियम मिनरल की जरूरत पड़ती है। सेलेनियम एक माइक्रो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स है, ठीक है, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की कैटेगरी में आता है। कैल्शियम का रोल कहाँ होता है? बोन के फॉर्मेशन में, टीथ के फॉर्मेशन में, ठीक है। हमारा नर्व, मसल्स, मसल्स का जो कंडक्शन होता है, रिलीज ऑफ न्यूरोट्रांसमीटर, ये कैल्शियम की वजह से पॉसिबल हो पाता है। और ग्लैंड्स के जो फंक्शन होते हैं, केमिक, calcium act as a messenger in our body, तो calcium has a major role in biochemical reactions. Uh, sometime it act as a catalyst, it, uh, speed up or it initiate the biochemical reaction in the body. और ब्लड क्लॉटिंग में, uh, इन्वॉल्व होता है। Blood clotting is possible due to presence of calcium, है ना। And vitamin K is also required. In, in deficiency of vitamin K you can suffer, suffer from bleeding disorders. Iron, iron energy production और ट्रांसपोर्टेशन ऑफ ऑक्सीजन, ठीक है, हीमोग्लोबिन के थ्रू। हीमोग्लोबिन क्या होता है? हीम is iron, globin मतलब प्रोटीन। जब आयरन मेटल जब प्रोटीन से कनेक्ट होता है तो उसको मेटालो प्रोटीन बोलते हैं। तो मेटालो प्रोटीन क्या है? हीमोग्लोबिन है। और what is function of haemoglobin? It carry the oxygen, it transport the oxygen. CO2 और ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्टेशन करता है metalloprotein, it is haemoglobin. Okay, next magnesium for the health of nerves and muscles function and bone formation. Bone का फॉर्मेशन पॉसिबल है मैग्नीशियम की प्रेजेंस में। Magnesium is also an important mineral of the body. Phosphorus, phosphorus phosphorylation के थ्रू बॉडी में एनर्जी प्रोडक्शन होता है, बोन और टीथ का फॉर्मेशन होता है, और जेनेटिक मटेरियल का इंपॉर्टेंट एटम होता है फॉस्फोरस। जेनेटिक मटेरियल में आता है deoxyribonucleic acid and ribonucleic acid. It is present in the centre of the cell. It is major constituent of nucleus of the cell. तो phosphorus is also important for our body. You must know about the functions and the disease disorder arises from the deficiency of different minerals in our body. Now we move to the copper. ठीक है, कोलेजन प्रोडक्शन होता है। Collagen is a fibre, it provide the elasticity to the muscles. तो कोलेजन फाइबर का प्रोडक्शन कॉपर की प्रेजेंस में होता है, है ना। और हार्ट की हेल्थ के लिए और आयरन के एब्जॉर्प्शन के लिए कॉपर की जरूरत पड़ती है। Iodine for proper function of thyroid gland, it is located in neck region, throat, throat में प्रेजेंट होती है। बटर, बटरफ्लाई लाइक स्ट्रक्चर होता है जो कि, अ, थायरोक्सिन हार्मोन का प्रोडक्शन करती है। थायरोक्सिन हार्मोन यदि बढ़ जाएगा तो हाइपर थायरॉयडिज्म हो जाएगा, कम हो जाएगा तो हाइपर थायरॉयडिज्म हो जाएगा। तो आयोडीन की कमी से गॉइटर नाम का रोग होता है। क्रोमियम, क्रोमियम क्या है? Conversion of carbohydrate into energy. तो जो कार्बोहाइड्रेट का मेटाबॉलिज्म का जो बायोकेमिकल रिएक्शन है उसको कौन कैट-, कैटालिस्ट की तरह काम करेगा, कैटालाइट कौन करेगा, उसकी स्पीड को कौन बढ़ाएगा, उसको इनिशिएट कौन करेगा? Chromium. Selenium as a antioxidant काम करता है और हार्ट के हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। Zinc essential for cell production and development of neonates. गर्भावस्था के दौरान बहुत ज्यादा जरूरत पड़ती है जिंक की, क्योंकि जिंक जो नियोनेट है, जो जाइगोट फॉर्मेशन हुआ है, जो बेबी गर्भ, गर्भ में पल रहा है, उसके लिए जिंक बहुत ज्यादा जरूरी है। तो प्रेग्नेंट लेडी को जिंक का टैबलेट भी दिया जाता है ताकि उसके बेबी का पेट में सही से डेवलपमेंट हो सके, बच्चादानी में, गर्भ, गर्भ में, तो उसके लिए जरूरी है। और जिंक का दूसरा यूज होता है टेस्टोस्टेरोन हार्मोन और स्पर्म के प्रोडक्शन के लिए। यदि कोई मेल है वो इनफर्टाइल हो गया है, उसमें प्रॉपर स्पर्म का प्रोडक्शन नहीं हो पा रहा है, उसके स्पर्म की जो मॉर्फोलॉजी है वो सही नहीं है, उसका स्ट्रक्चर सही नहीं है, शेप एंड साइज उसका यदि डिफेक्टेड है, तो उस केस में जिंक का टैबलेट दिया जाता है। Zinc is a mineral. So we have seen lot of minerals which has major role in our body. It can, it, uh, speed up the biochemical reaction, it initiate, act as a catalyst, and it is, uh, in part in formation of biomolecules, hormones and enzymes. Now, uh, vitamins has two types, fat soluble vitamins and water soluble vitamins. Fat soluble की कैटेगरी में आता है, uh, vitamin A, vitamin D, E और K। इसका जो, uh, नेमोनिक्स है जिससे आप इसको याद रख सकते हो, केडा याद रखना, केडा, के ई डी ए, केडा। केडा जो होते हैं ना, कीड़ा, कीड़े से याद रखना केडा। ये आपके फैट सॉल्युबल विटामिन होते हैं। फैट सॉल्युबल विटामिन क्या है, बॉडी में स्टोर हो जाते हैं, ठीक है। फैट सॉल्युबल विटामिन बॉडी में स्टोर हो जाते हैं। तो हम इसमें फर्स्ट देखते हैं vitamin A. It act as an antioxidant essential for the growth and development, maintain the healthy vision, skin, mucous membrane, may aid in the prevention and treatment of certain cancers and in treatment of certain skin disorders. Vitamin A की कमी से हमें स्किन डिसऑर्डर्स होते हैं और आई से रिलेटेड एक डिजीज होती है जिसको हम जीरोप्थेल्मिया बोलते हैं। अभी आपके सेशनल में एक क्वेश्चन भी आया होगा, ठीक है। आपके सेशनल में मैंने एक क्वेश्चन दिया था कि जेराप्थोल-, जेराप्थेल्मिया जो डिजीज है वो किस विटामिन की कमी से होती है, तो उसका आंसर आपको यहाँ मिलेगा, विटामिन ए। बहुत स्टूडेंट ने मुझसे फोन ला के पूछा भी था कि सर ये जीरोप्थेल्मिया क्या है और कौन सा विटामिन है, हमें कहीं मिल नहीं रहा है, तो ये है इसका आंसर, ठीक है। मैंने आपको पढ़ाया होता तो आप फिर कर लेते इसको सॉल्व, ठीक है, कोई बात नहीं। तो विटामिन ए की कमी से जेरोप्थेल्मिया होता है, ड्राइनेस ऑफ आई, ठीक है, आई में ड्राइनेस आ जाती है और थोड़ा सा विजन आपका कमजोर हो सकता है विटामिन ए की कमी से, क्योंकि जो रोडोप्सिन होता है, कोन सेल और रॉड शेप के जो सेल होते हैं जो कि आपके इमेज के फॉर्मेशन के लिए और आपके विजन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, उनका प्रोडक्शन नहीं हो पाता है, तो आई डैमेज होती है आपकी विटामिन ए की कमी से। तो सभी लोग गाजर पपीता खाना शुरू कर दो, विटामिन ए की कमी आपकी बॉडी में नहीं होनी चाहिए, नहीं तो भगवान की बनाई इतनी खूबसूरत दुनिया आप नहीं देख पाओगे। आँखें आपको इतनी खूबसूरत दुनिया दिखा रही है ना, तो आँखों की आपको केयर करनी चाहिए, ठीक है। और स्किन रिलेटेड डिसऑर्डर्स भी हो सकते हैं आपको विटामिन ए की डेफिशिएंसी से, आपकी स्किन में ड्राइनेस आ सकती है, ठीक है, मॉइस्चर कंटेंट आपकी स्किन का कम हो सकता है, ठीक है, आपकी स्किन से मॉइस्चर यदि रिमूव होगा तो स्किन ड्राई हो जाएगी। विटामिन डी है ना, ये मैंने आपको अभी बताया, formation of bone and teeth, ठीक है। और vitamin D E, vitamin D की कमी से क्या होता है, अ, व्यक्ति को रिकेट्स हो जाता है और ऑस्टियोमेलेसिया और ऑस्टियोपोरोसिस हो जाता है डीमिनरलाइजेशन की वजह से। डीमिनरलाइजेशन का मतलब होता है बोन से कैल्शियम का खिंच के बाहर आना। बोन से कैल्शियम खिंच जाएगा तो हड्डियाँ कमजोर हो जाएगी, हड्डियों में डिफॉर्मिटी हो जाएगी, उनका शेप एंड साइज डिस्टर्ब हो जाएगा और वो फ्रैक्चर के लिए बहुत ज्यादा ससेप्टेबल हो जाएँगी। ठीक है, तो विटामिन डी की प्रेजेंस में कैल्शियम का एब्जॉर्प्शन डिओडेनम से होता है। Duodenum is the first part of small intestine, वहाँ से कैल्शियम का एब्जॉर्प्शन होगा in presence of vitamin D. And vitamin D is also called sun exposure vitamin because it is synthesized by the body in presence of UV light. तो आपको सनबाथ लेना बहुत जरूरी है। Vitamin E antioxidant, vitamin K, vitamin B one, vitamin B, B one की प्रेजेंस में का, कार्बोहाइड्रेट का मेटाबॉलिज्म होता है और न्यूरोलॉजिकल फंक्शन भी प्रॉपर परफॉर्म होते हैं। Vitamin B two energy production, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट का metabolism, healthy eye and skin, nerve function. Vitamin B, vitamin B six, ठीक है, vitamin B twelve, vitamin B twelve का केमिकल नेम क्या है, cyanocobalamin. It is a hematinics, it involve in the process of blood formation, it's called erythropoiesis. ठीक है, what are the four constituent which is need needed for formation of blood? Folic acid, vitamin B nine, cyanocobalamin, vitamin B twelve, erythropoietin, it is, uh, produced by the kidney, and last one is iron. Iron is a element. These are the constituent which body needs for production of blood. Now folic acid, folic acid is also required for production of RBCs and genetic material. What is genetic material? DNA and RNA. It is present in the center of the cell, in the nucleus. Deoxyribonucleic acid or ribonucleic acid. Pantothenic acid, it is required for synthesis of cholesterol, st-, uh, steroid and fatty acids. Crucial role in the extra neuronal synthesis of the acetylcholine. तो pantothenic जो एसिड है, it is required for the synthesis of acetylcholine. What is acetylcholine? It is a neurotransmitter. It act in, where, where does it act? Autonomic nervous system. Yesterday we had a class, pharmaceutical chemistry. कुछ याद आ रहा है? एसिटाइलकोलिन, ठीक है, तो वो acetylcholine is a neurotransmitter और ये पैंटोथेनिक एसिड की प्रेजेंस में इसकी सिंथेसिस होती है कोलेस्ट्रॉल से, फैट से, ठीक है। तो this is vitamin A, vitamin D, vitamin E and vitamin K. This chapter is very easy, already you have studied in previous classes in your schooling, uh, 9, 10th, 11th class already you had discussion about this. It is very easy, but it is important from for your D pharmacy exam point of view.
पूरा यूनिट है न्यूट्रिशन एंड हेल्थ, एंड ये यूनिट आप पहले ही पढ़ चुके हो, and this is easy. Diarrhoea के ट्रीटमेंट में, है ना, और आपके जो यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शंस हैं, इन सब के ट्रीटमेंट में, अ, विटामिन्स और न्यूट्रास्यूटिकल्स यूज किए जाते हैं। एलोवेरा, एलोवेरा आप लोग यूज करते हो? एलोवेरा में एंटी इंफ्लामेटरी प्रॉपर्टी होती है, इमोलिएंट प्रॉपर्टी होती है, वुंड हीलिंग की प्रॉपर्टी होती है। कभी किसी को वुंड हो जाए तो उस पर आप एलोवेरा लगा सकते हो। अ, प्राइमरोज ऑयल आता है, dietary supplement, linoleic acid, treatment of atopic eczema. Eczema क्या होता है? स्किन डिसऑर्डर होता है, डर्मेटोलॉजिकल कंडीशंस होती हैं जिसमें स्किन पर रैशेस पड़ जाते हैं और रिंग का फॉर्मेशन हो जाता है, और ये, अ, स्प्रेड भी हो सकता है। गार्लिक, गार्लिक मतलब होता है लहसुन। लहसुन में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी होती है, एंटी फंगल प्रॉपर्टी होती है, एंटी थ्रोम्बोटिक प्रॉपर्टी होती है और एंटी इंफ्लामेटरी प्रॉपर्टी होती है। लहसुन एक बहुत अच्छा ड्रग है और and it is available in your kitchen. तो लहसुन खाया करो, बढ़िया। लहसुन खाते हो कि नहीं? लहसुन बहुत बढ़िया होता है स्वास्थ्य के लिए, ठीक है। कभी कहीं फंगल इन्फेक्शन हो जाए स्किन पे तो लहसुन की लोंदी लगा लेना, लहसुन पीस के, एक नंबर मजा आ जाएगा, ठीक हो जाएगा आपका जो भी इन्फेक्शन है। जिंजर मतलब होता है अदरक। अदरक भी आपके घर में, घरों में अवेलेबल है, कार्बोनेटिव की तरह काम करता है, डाइजेशन को इम्प्रूव करता है। गैस की किसी को प्रॉब्लम हो तो उसको अदरक खाना चाहिए। एंटीमेटिक होता है, उल्टी की फीलिंग को कम करता है। जो लोग बस में बैठते हैं जिनको उल्टी आती है वो अदरक रखा करो और अदरक चूसा करो बैठ के, तो उल्टी नहीं आएगी। ट्रीटमेंट ऑफ डिजीनेस, डिजीनेस मतलब होता है सर चकराना, तो जिंजर भी ड्रग है। लहसुन अदरक ये दवाइयाँ हैं जो हम भोजन में रोज लेते हैं, तो इनकी क्वांटिटी थोड़ी सी बढ़ा दो, ठीक है। जिनसेंग, जिनसेंग क्या होता है? एडाप्टोजन होता है, मतलब हमारी बॉडी में आ, अ- अनुकूलन, एटमॉस्फेयर के हिसाब से हम अपने आप को एडजस्ट कर पाए, उसमें हमारी हेल्प करता है और हमारी इम्यूनिटी को बूस्टअप करता है। आ, ग्रीन टी एंटीऑक्सीडेंट इफेक्ट होता है इसमें और हमारी बॉडी में इम्यूनिटी को भी इम्प्रूव करता है। ग्रीन टी आपने अभी पी होगी कोविड टाइम पे। Vegetables, fruits, whole grain, herbs, nuts, seeds, ठीक है, और ये सब हमारे हेल्थ के लिए इंपॉर्टेंट होता है। फाइटोकेमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट हमें नेचुरल सोर्सेज से मिलता है, है ना। लहसुन हुआ, एप्पल हुआ, और आपका रेड वाइन हुई। रेड वाइन का फॉर्मेशन आपके काले अंगूरों से किया जाता है, लाल काले अंगूर जो आते हैं। और मटर हुआ, मटर के दाने जो सीड्स की कैटेगरी में आएँगे। टमाटो से हमें लाइकोपेन मिलेगा, और कैबेज, ग्रीन कैबेज, ब्रोकली, है ना।
ये सब आप देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा, एक बार में आपको समझ में आ जाएगा, इजी है, है ना। और फाइबर इंटेक को यदि हम रिड्यूस कर दें तो हमें गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल डिजीजेज हो सकती है, हाइपरटेंशन हो सकता है, डायबिटीज, हार्ट डिजीज और सेवरल टाइप्स ऑफ कैंसर हो सकते हैं। Colon, colon is the end part of the stomach. Stomach में, स्टमक में जो हमारा जो जीआई ट्रैक है उसमें स्टमक के बाद क्या होता है, डिओडेनम होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन, फिर लार्ज इंटेस्टाइन। लार्ज इंटेस्टाइन के जो पार्ट्स होते हैं उसमें जो लास्ट वाला पार्ट होता है उसको कोलन कहते हैं। तो कोलन का कैंसर हो जाएगा यदि आप डाइट नहीं लोगे तो प्रॉपर। उसमें फाइबर होना बहुत जरूरी है। अ, तो इसकी डेली नीड कितनी है, twenty to thirty five gram per day हमें फाइबर हमारी डाइट में होना चाहिए। और फाइबर के सोर्सेस क्या होते हैं, fruit, vegetables, whole grain, bread और beans, rice, nuts and seeds. Adequate water हमें लेना है जिससे हमारे बॉडी में प्रॉपर स्टूल का फॉर्मेशन हो सके, नहीं तो हार्ड स्टूल का फॉर्मेशन होगा। All therapeutic area such as, बहुत सारी ऐसी डिजीजेस हैं जिसमें हमें न्यूट्रास्यूटिकल्स को हम यूज करते हैं, तो उनके नाम है anti arthri-, rheumatoid arthritis, sleeping disorders, digestion problems, prevention of certain cancers, osteoporosis, blood pressure, cholesterol lowering drugs. इसमें आता है गार्लिक। जिनका भी बॉडी में कोलेस्ट्रॉल बढ़ रहा है उनको लहसुन का सेवन बढ़ा देना चाहिए। न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है ना, autism, autism it is a problem associated with ear, कान के, कान में जो पेन होता है ना वो ऑटिज्म कहलाता है। डायबिटीज ये तो आपको पता ही है, है ना। अब इसमें आता है आपका, ये सब मैं आपको बता चुका हूँ, एक बार आप पढ़ लीजिएगा। हमारे बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स के हेल्थ के लिए हमें जो ब्रांड, ब्रांड्स अवेलेबल है मार्केट में और उसमें क्या कंपोनेंट्स होता है वो यहाँ दिया हुआ है। तो हमारी डाइट में dietary fibres, probiotic, prebiotics, antioxidant है ना, सब मिनरल, कार्ब्स, प्रोटीन सब होना चाहिए। डर्मेटाइटिस है ना, इन-, इसके भी ट्रीटमेंट में न्यूट्रास्यूटिकल्स यूज करते हैं, हिपेटाइटिस के है ना, और arthritis, asthma, cancer, trauma, stroke. So this is end of this class today. We have discussed nutrition and health. What are the different nutritions which is required to maintain the health and which is used as a support to drugs for treatment of disease. So do you have any doubt about this lecture? I'm going to end the class.
Parul, Shail Kumari, Govind Swami, Mahak, Jitendra.
No sir.
No sir.
No sir. Sir.
Sir intelligent बच्चे सर इसमें।
क्या? हाँ ओके ओके। तो मैं ये कह रहा था कि आज आपकी अटेंडेंस साकिब है क्या? हेलो, साकिब है? नहीं है। दिलीप अटेंडेंस ले, अटेंडेंस ले लो स्नैपशॉट और मुझे व्हाट्सअप कर देना आप, ठीक है?
नहीं सर साकिब नहीं। ठीक है सर, करता हूँ।
है ना, ले ली अटेंडेंस, फिर मैं क्लास एंड करता हूँ।
एक मिनट सर। हाँ सर ले ली।
हम्म, मुझे व्हाट्सअप कर दीजिएगा, ठीक है?
ठीक ठीक।
ओके, है ना, कल मिलते, कल तो संडे है, मंडे मिलते हैं, ठीक है? और कोई दूसरा सब्जेक्ट देखेंगे। तो आज हमने ये वाला यूनिट किया है, थोड़ी बहुत कुछ चीजें रह गई है, वो बाद में हम देखेंगे, है ना। सोशल फार्मेसी आपका और unit third nutrition and health, ठीक है। इसमें अब हम आगे देखेंगे फार्माको इकोनॉमिक्स डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए कल मिलते हैं, have a nice day, bye.
Thank.